दोस्तों, welcome back to my channel. I am C A Ankita Tater और आज की Gst डूज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Gst में आया है एक नया फॉर्म जो कि है D R C zero one A. तो क्या है ये फॉर्म, इसमें क्या आपको अपडेट मिलेगा, क्या आपको इसमें और कोई इन्फॉर्मेशन देनी होगी, ये किस काम आएगा, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो आप मेरे इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। साथ ही अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आप ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स पाना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नीचे दिए गए रेड कलर के बटन से, और साथ में मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस नहीं कर रखा है तो उसे बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपडेट आप सभी को रेगुलरली पहुंचते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज की इस वीडियो को। आज हम बात करेंगे नोटिफिकेशन नंबर उनचास बटा दो हजार उन्नीस सेंट्रल टैक्स का, जो कि नाइन्थ अक्टूबर को आया है और इससे सीजीएसटी रूल को सिक्स टाइम अमेंड किया गया है दो हज़ार उन्नीस में। तो ये जो अमेंडमेंट इसमें किए गए हैं वो नाइन्थ अक्टूबर से आपके इफेक्टिव हो चुके हैं, रूल्स के अंदर चेंज कर दिया गया है। तो हम यहाँ पे बात करने वाले हैं form D R C zero one A, जो कि एक नया फॉर्म है और ये रूल एक सौ बयालीस के अकॉर्डिंग यहाँ पे इंसर्ट किया गया है। तो इसके अंदर रूल एक सौ बयालीस को अमेंड किया गया है। तो इस नोटिफिकेशन का पॉइंट नंबर नाइन यहाँ पे बोलता है in the said rules. Said rule का मीनिंग हो गया सीजीएसटी रूल्स। तो सीजीएसटी रूल्स में रूल नंबर जो एक सौ बयालीस है, जो कि बात करता है notice and order against the demand payment of the tax, तो उसका सब रूल वन के बाद आपका नया सब रूल वन ए भी यहाँ पे इंसर्ट किया गया है। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे सब रूल वन क्या कहता है, ताकि हमें वन ए के अंदर क्या डिफरेंस है वो हमें समझ में आ सके। तो ये बात करता है rule one forty two notice and order for demand of payment of amount payable under this act, यानी कि टैक्स इंटरेस्ट जो भी अमाउंट आपका यहाँ पे पेबल है। तो सब रूल वन बोलता है the proper officer shall serve along with the notice. तो इसमें along with the notice point number A यहाँ पे बोलता है अंडर सेक्शन बावन जो कि ई कॉमर्स टीसीएस के लिए बात करता है, टीसीएस कलेक्ट करने के लिए। तिहत्तर आपका फ्रॉड अदर देन फ्रॉड का जो आपका रिफंड हो चुका है या आपने टैक्स का पेमेंट कम किया है तो उसका सेक्शन तिहत्तर, चौहत्तर फ्रॉड के केसेस में, छिहत्तर आपका जो है मिसरिप्रेजेंटेशन इसके केस में, एक ट्वेंटी टू जो है वो आपकी जनरल केस में, वन ट्वेंटी थ्री आपका स्पेसिफाइड केसेस के अंदर, वन ट्वेंटी फोर, वन ट्वेंटी फाइव, ऐसे ही इन सेक्शंस के अंदर अगर आपका नोटिस इशू किया गया है तो इसके लिए आपका जो नोटिस होगा वो इशू किया जाएगा form D R C zero one A से। और जो आपका स्टेटमेंट मांगा जाएगा सेक्शन तिहत्तर के सबसेक्शन थ्री के अंदर और सेक्शन चौहत्तर के सबसेक्शन थ्री के अंदर जो समरी आपकी सबमिट की जाएगी वो D R C zero two के अंदर की जाएगी। लेकिन अब बात आती है D R C zero one A यहाँ पे फॉर्म क्या है, तो D R C zero one A form के लिए यहाँ पे कहा गया the proper officer shall before the service of notice, यानी कि जो जीरो वन ए का नोटिस है वो नोटिस या कोई और नोटिस आपका सर्व होने से पहले to the person chargeable with the tax interest and penalty, यानी कि जिस पर्सन पे आप पेनल्टी इंटरेस्ट टैक्स का लगा रहे हैं, लेकिन कौन से सेक्शन के अंदर, सेक्शन तिहत्तर के सबसेक्शन वन, यानी कि अदर देन फ्रॉड के केस में अगर आपको रिफंड किया गया है, एरनियसली रिफंड किया गया है, टैक्स का पेमेंट कम है, शॉर्ट पेड है, इन सारे केसेस में, या फिर आपका फ्रॉड का केस है, तो यहाँ पे वो कम्युनिकेट करेगा कौन, proper officer communicate the detail of any tax, interest and penalty ascertained by the said officer। जो प्रॉपर ऑफिसर आपको नोटिस इशू करता है वो यहाँ पे आपको कम्युनिकेट करेगा in part A of D R C zero one A। पहले आपको कम्युनिकेट करेगा, नोटिस इशू यहाँ पे नहीं किया जाएगा। इसका पॉइंट नंबर बी बोलता है in sub rule two after the word in accordance with the provision of the act, यानी कि जो रूल वन फोर्टी टू है उसका सब रूल टू जहां पे ये वर्ड यूज किया गया है in accordance with the provision of the act, यहाँ पे कुछ और वर्ड यहाँ पे इंसर्ट किए जाएंगे जो कि बात करता है whether on his ascertainment or as communicated by the proper officer under sub rule one A shall be inserted। तो यहाँ पे हमें सब रूल टू जो है वो देखना पड़ेगा। सब रूल टू यहाँ पे बोलता है where before the service of notice or statement the person chargeable with the tax makes a payment of the tax and interest in accordance with the provision of the subsection five of section seventy-three or as the case may be, and tax interest and penalty in accordance with the provision of subsection five of section twenty seventy-four, or any person makes the payment of tax, interest and penalty or any other amount due to in accordance with the provision of the act। यानी कि यहाँ पे जो in accordance with the provision of the act। इसके बाद यहाँ पे नई लाइन जो नए वर्ड्स हैं वो इंसर्ट किए गए, he shall inform the proper officer of such payment in D R C zero three A। तो यहाँ पे इसको जो चेंज है वो किया गया और इसमें बोला गया कि सब रूल टू के बाद यहाँ पे जो वर्ड इंसर्ट किया जाएगा वेदर ऑन his ascertainment, यानी कि जो प्रॉपर ऑफिसर असर्टेन करता है या जो कम्युनिकेट करता है, जो सॉरी यहाँ पे जो असर्टेनमेंट जो होता है वो आपका टैक्स पेयर जो असर्टेन करता है और जो कम्युनिकेट होता है प्रॉपर ऑफिसर जो कि वन ए के अंदर हुआ है वो यहाँ पे वर्ड यहाँ पे इंसर्ट किया गया, उसका पेमेंट करेगा वो D R C zero three के अंदर इंटीमेट करेगा। उसके बाद टू के बाद टू ए भी इंसर्ट किया गया जिसमें बोला गया where a person referred in sub rule one A had made a partial payment, क्योंकि D R C zero three के अंदर आपका पार्शियल पेमेंट पहले अलाउ नहीं था, तो यहाँ पे बोलता है कि अगर आप पार्शियल पेमेंट करते हैं communicated to him and desires to file any submission against the proposed liability, he may make payment such submission in part B of zero one A, D R C zero one A। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले प्रॉपर ऑफिसर जो है नोटिस को सर्व करने से पहले सेक्शन सेवेंटी थ्री वन और सेवेंटी फोर वन के अकॉर्डिंग उससे पहले टैक्स पेयर को कम्युनिकेट करेगा उसके टैक्स इंटरेस्ट और टैक्स इंटरेस्ट लायबिलिटी पेनल्टी के बारे में, और जो सब रूल टू ए के अकॉर्डिंग आपका जो टैक्स पेयर है वो अगर पार्शियल पेमेंट करता है प्रपोज लायबिलिटी के अगेंस्ट में, कुछ भी अगेंस्ट में सबमिशन करता है, फाइल करता है, सबमिशन फाइल करता है, अपील फाइल करता है, तो वो part B of D R C zero one A के अंदर यहाँ पे पेमेंट करेगा। अब बात आती है कि फॉर्म ये कैसा होगा, तो फॉर्म के लिए यहाँ पे बताया गया कि D R C zero one के बाद यहाँ पे नया फॉर्म इंसर्ट किया गया है जो कि है D R C zero one A, जिसके अंदर होगा पार्ट ए के अंदर अगर हम बात करें तो वो आपका होगा D R C zero one A जो फॉर्म है वो है आपका intimation of tax ascertain as being payable under section seventy three और सेवेंटी फोर सबसेक्शन फाइव। तो यहाँ पे ये रूल जो है one forty two one A के अकॉर्डिंग नोटिफाइड है। तो पार्ट ए जो प्रॉपर ऑफिसर इशू करेगा उसके अंदर क्या क्या लिखेगा, पहले रहेगा number, case I D number, two जिस जीएसटीएन को जा रहा है उसका ट्रेड नेम, एड्रेस यहाँ पे होगा और डेट होगा, और फिर सब्जेक्ट में यहाँ पे क्या रहेगा, case proceeding reference, intimation of the liability, जो कि लायबिलिटी यहाँ पे आती है सेवेंटी थ्री की और सेवेंटी फोर की। Please refer the above proceeding in this regard the amount of, अब अमाउंट ऑफ के बाद यहाँ पे अमाउंट आ जाएगी, tax interest and penalty payable by you under section seventy three five and seventy four five with reference to said case as certain by Undersigned in term of available information as given below। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी जाएगी एक्ट की, पीरियड की, टैक्स की, टैक्स अमाउंट की, जो कि आपके एक्ट सीजीएसटी एक्ट के अकॉर्डिंग कितने, कौन से पीरियड की कितना टैक्स की अमाउंट पेंडिंग है, इंटरेस्ट की, पेनल्टी की, वो सारी डिटेल्स यहाँ पे दी जाएगी। C G S T, S G S T, I G S T cess की और टोटल अमाउंट। उसके बाद grounds and qualification as attached given below, यानी कि कोई ग्राउंड्स है आपका, कोई भी क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी गई है तो वो प्रॉपर ऑफिसर यहाँ पे अटैच करेगा। उसके बाद लिखेगा you are hereby advised to pay the amount of tax as ascertained above along with the applicable interest in full by, यहाँ पे जो डेट रखी गई लिखी जाएगी, failing which shows which show cause notice will be issued under section seventy-three one. You are hereby advised to pay the tax as ascertained along with the applicable interest and penalty, क्योंकि यहाँ पे जो तिहत्तर है वो अदर देन फ्रॉड का केस है और फ्रॉड के केसेस में आपका इंटरेस्ट और पेनल्टी दोनों भरना होता है, जबकि अदर देन फ्रॉड के केस में आपको सिर्फ टैक्स और इंटरेस्ट आपको यहाँ पे पे करना है। Failing which show cause will be issued under section seventy-four one. In case you wish to file any submission against the as above ascertained, the same may be furnished in part B of this form. तो part B of this form के अंदर आप यहाँ पे फाइल करेंगे प्रॉपर ऑफिसर। यहाँ पे अगर आप कोई भी सबमिशन फाइल करना चाहते हैं या आप अपील फाइल करना चाहते हैं तो वो उसका जो टैक्स पेयर है अपना रेजोल्यूशन यहाँ पे जो है पार्ट बी के अंदर देंगे। सिग्नेचर, नेम और डेजिग्नेशन यहाँ पे प्रॉपर ऑफिसर का रहेगा आपका, और कोई अटैचमेंट है वो आपका अपलोड रहेगा, अपलोडेड। उसके बाद पार्ट बी, पार्ट बी के अंदर रिप्लाई दिया जाएगा to communication for the payment before the issue of show cause, यानी कि जो आपने पेमेंट कर दिया उसको कम्युनिकेट करेंगे, उसका रिप्लाई देंगे। तो रिप्लाई के लिए आप केस प्रोसीडिंग जो रेफरेंस नंबर है उसका देंगे और पेमेंट एंड सबमिशन जो आ, अगर आपने पेमेंट कर दिया है तो पेमेंट यहाँ पे रहेगा, payment in response of the liability under section seventy three five और सेवेंटी फोर फाइव, या आप अपील फाइल कर रहे हैं तो ये रहेगा आपका submission in response of the liability intimated under section seventy three five and seventy four five. उसके बाद आप यहाँ पे रेफर करेंगे, please refer the intimation I D, जो आपका आईडी रहेगा, in respect of case I D vide the liability of tax payable as certain under section seventy-three five, seventy-four five was intimated. In this regard, this is to inform you that the said liability is discharge partially, यानी कि अगर आप पार्शियली करते हैं to the extent of rupees through आप किससे कर रहे हैं, the submission regarding this remaining liability are attached given below, यानी कि इसके सबमिशन भी आपको यहाँ पे अटैच करने होंगे, जिसका पेमेंट, जितनी अमाउंट का पेमेंट आपने किया नहीं है और जितने अमाउंट का आपने पेमेंट कर दिया है वो आप यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद पॉइंट नंबर बी यहाँ पे आ सकता है, the liability is not acceptable and the submission in this regard are attached below, यानी कि आपकी जो लाइबिलिटी है वो आप एक्सेप्ट कंप्लीटली एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और आप यहाँ पे जो है उसका अटैचमेंट डाल के आप सबमिशन जो है वो आप यहाँ पे डाल के और उसे यहाँ पे फाइल करेंगे। तो इस वीडियो में हमने जाना form D R C zero one A जो कि नया फॉर्म है, इंसर्ट किया गया है गवर्नमेंट की तरफ से सीजीएसटी रूल्स के अंदर नाइन्थ अक्टूबर से, तो वो क्या है ये प्रैक्टिकली आपका अवेलेबल जल्द ही पोर्टल पे अवेलेबल हो जाएगा। तो इसमें अगर आपको ऐसा नोटिस आता है तो आपको कैसे रिप्लाई करना है, तो इसके लिए भी आप मेरी हेल्प ले सकते हैं, मेरे फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं और अपनी क्वेरीज जो है वहाँ पे भी शेयर कर सकते हैं। और अगर वीडियो के रिगार्डिंग या अदर कोई रिगार्डिंग आपको क्वेरी है Gst के अंदर तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बता सकते हैं। जो भी प्रॉपर रिजोल्यूशन रहेगा मैं आप सभी को देने की कोशिश करूंगी। आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपडेट आप सभी को रेगुलरली पहुंचते रहें। जय हिंद।